हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Glance Academy पर। फ्रेंड्स, हमने घटना चक्र में बायोलॉजी सेक्शन को शुरू किया हुआ है। आइए क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फीता कृमि टेपवार्म उभयलिंगी है। गोल कृमि राउंड वार्म के अलग अलग लिंग होते हैं। फाइलेरिया सूत्र कृमि से होता है यानी निमेटोड से होता है। गिनी कृमि एनेलिड है। इनमें से कौन से कथन सही हैं? इसका आंसर हो जाएगा बी, एक दो तीन सही है। फीता कृमि जो है उभयलिंगी होता है, गोल कृमि के अलग अलग लिंग होते हैं और फाइलेरिया जो है सूत्र कृमि से या निमेटोड से होता है। आइए कुछ इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। एक दो कथन और तीन भी सही हैं, जबकि कथन नंबर चार सही नहीं है। गिनी कृमि जो होता है एक सूत्र कृमि यानी निमेटोड ये भी होता है, जिसका जंतु वैज्ञानिक नाम ड्रेकनकुलस मेडिनेसिस है। यह मनुष्य तथा कुछ दूसरे स्तनियों का परजीवी जंतु है, जिसके संक्रमण से शरीर में दमा यानी अस्थमा, उल्टी वॉमिटिंग, खुजलाहट, इओसिनोफिलिया इत्यादि के लक्षण प्रकट होते हैं। ये सब शरीर में इस परजीवी के विषैले पदार्थ के प्रभाव के कारण ही होता है। क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्रायः रात्रिचर होते हैं? घरेलू मक्खी, खटमल, तोता, मच्छर, चमगादड़, उल्लू, मच्छर, गौरैया, हिरन, उल्लू, चमगादड़, कुत्ता। इसका आंसर है बी, मच्छर, चमगादड़ और उल्लू जो होते हैं वह प्रायः रात रात में क्या करते हैं? जगते हैं। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या कह रहा है। रात्रिचर जंतु वे जंतु होते हैं जो एक जो कि दिन में आराम करते हैं किंतु रात्रि में सक्रिय रहते हैं यानी जगते रहते हैं। इन जंतुओं में प्रायः श्रवण तथा घ्राणेन्द्रियाँ अत्यधिक विकसित होती है, मतलब इनके सुनने की और सूंघने की दोनों की क्षमता बहुत ज़्यादा विकसित रहती है। दृष्टि जो दृष्टि क्षमता है विशेष अनुकूलित होती है। मच्छर, मॉस्किटो, चमगादड़, बैट, उल्लू, आउल और कीवी इत्यादि जंतु जो होते हैं वो रात में जगते हैं या रात्रिचर होते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वे केवल नर रक्त चूसते हैं, केवल मादा रक्त चूसती हैं, मादा पौधों का रस रस जो है चूसती हैं और मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं, नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं। तो इसका आंसर आप लोग भी बताइए फ्रेंड्स, आपने इसके बारे में काफ़ी सुना होगा मच्छरों के बारे में। तो इसका आंसर है डी, दो और पाँच। यही कथन दोनों सही हैं और सभी गलत हैं।
केवल मादा रक्त चूसती हैं और नर की अपेक्षा मादा के डैने जो होते हैं वो बड़े होते हैं। मतलब जो हमें रात में मच्छर काटते हैं वो क्या करते हैं, सिर्फ मादा मच्छर ही हमें काटती हैं, क्योंकि इनके डैने काफ़ी बड़े होते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। केवल मादा मच्छर ही गर्म रुधिर वाले कशेरुकी पक्षियों एवं स्तनियों का रुधिर चूसती हैं और बाह्य परजीवी के रूप में होती हैं। नर मच्छर रुधिर नहीं चूसते, वे अपना पोषण फल फूलों के रस से करते हैं। कभी कभी मादाएं भी फल फूलों का रस चूसती हैं। मादा मच्छर सामान्यतः नर मच्छर से बड़े होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखते हैं फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से कौन से प्राणी अपनी आंत में जल का संग्रह कर लेते हैं? मोलाक, ऊंट, जेब्रा, यूरोमेटिक्स। तो इसका आंसर है बी, ऊंट जो है अपने आंत में जल का संग्रहण करते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ऊंट कैमल रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है इसे, क्योंकि इनका शरीर पूर्णतः मरुस्थल या डेजर्ट के प्रति अनुकूलित होता है। इनके पैर गद्दीदार होते हैं। श्वसन की लय अति धीमी होती है तथा एक बार में अत्यधिक जल को पीकर जल का संग्रह अपनी आंत में कर लेते हैं, जिससे कई दिनों तक उन्हें जल की आवश्यकता नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है? जिराफ, ऊंट, कंगारू, कंगारू चूहा। इसका आंसर है डी, कंगारू चूहा जो है सबसे लंबी अवधि तक बिना पानी पिए रह सकता है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं इसका हम। कंगारू चूहा बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है, जिसके कारण यह प्रायः ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है। उसमें यह अनुकूलता उसके उत्सर्जन तत्व यानी वृक्क यानी किडनी की विशेष संरचना व कार्यप्रणाली के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? अभी हमने पढ़ा कौन करता है, कंगारू चूहा करता है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए। फोर्टी नाइन क्वेश्चन देखते हैं। सर्पों की विष ग्रंथियां किसकी समांग हैं? मछलियों के विद्युत अंग, रे मछलियों के दंश, स्तनियों की वसा ग्रंथियां, कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां। इसका आंसर है डी, कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान होती हैं। सर्पों की विष ग्रंथियां कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान होती हैं। सांप का विष वास्तव में उसकी लार का ही परिष्कृत रूप है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं फ्रेंड्स। सांप के जहरीले विषदंत होते हैं जो रूपांतरित रूप है। किसके रूपांतरित रूप हैं? चिबुकास्थि दंत के, तालु दंत के, स्वानी दंत के, जंभिका दंत के। इसका आंसर है डी, जंभिका दंत के। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। विषैले सांपों में ऊपरी जबड़े की मैक्सिली हड्डियों एक से तीन जोड़ी बड़े व पीछे की ओर मुड़े विषदंत तालु से मुखग्रासन गुहिका से उभरे रहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखते हैं फ्रेंड्स। चट्टान पर उगने वाले पादप कहलाते हैं। चट्टान पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं? अधिपादपीय, लवणोद्भिद, मरुद्भिद, शैलोद्भिद। इसका आंसर है डी, शैलोद्भिद कहलाते हैं, जो चट्टानों पर उग जाते हैं पादप। चट्टान पर उगने वाले पादप को शैलोद्भिद कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है? पैशन फ्लावर पादप, घटपर्णी, रात की रानी नाइट क्वीन और फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट. इसका आंसर है घटपर्णी। निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है? तो घटपर्णी जो है कीटाहारी पादप है, यानी कीट को खाने वाला पादप है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। घटपर्णी पौधों का शिकार पकड़ने की अपनी बनावट के कारण मांसभक्षी पौधे के रूप में जाना जाता है। घटपर्णी पौधे में फंसे कीट उसमें एकत्रित विषैले द्रव से मर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री देखते हैं। घटपर्णी निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? स्तंभ, पत्ता, अनुपर्ण, पर्णवृत्त। तो इसका आंसर है बी। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या कह रहा है। घटपर्णी मांसाहारी कीटभक्षी पौधे होते हैं जो अल्प खनिज या अम्लीय मृदा में उगते हैं, जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये कीटों को अपना आहार बनाते हैं, यानी कीटों को खाते हैं। इन पौधों की पत्तियों के पर्णफलक कलश या सुराही की भांति विकसित होते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम पाए जाते हैं। जैसे ही कोई कीट पत्तियों के अंदर प्रविष्ट होता है, वैसे ही कलश के ढक्कन द्वारा ढक लिया जाता है। पाचक एंजाइमों द्वारा नाइट्रोजन का पाचन घटपर्ण द्वारा कर लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से सही रूप में सुमेलित नहीं है? ईस्ट किण्वन, कैसीन दुग्ध प्रोटीन, एलोवेरा आवृतबीजी पौधा, घटपर्णी परजीवी आवृतबीजी। तो इसका आंसर है डी। डी जो है सही सुमेलित नहीं है। ईस्ट जो है किण्वन के द्वारा होता है, दुग्ध प्रोटीन में कैसीन पाया जाता है और एलोवेरा जो पौधा होता है वो आवृतबीजी पौधा होता है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। घटपर्णी या नेपेंथिस का पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाने में सक्षम होता है। यह प्रायः ऐसे स्थान पर उगता है जहाँ की मृदा में नाइट्रोजन की कमी होती है, जिसकी पूर्ति वह कीटों को पचाकर या कीटों को खाकर करता है। क्वेश्चन नंबर 55 को देखते हैं। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अमरबेल तना परजीवी है, चंदन जड़ परजीवी है, आर्किड आदि अधिपादप यानी एपीफाइट पौधा है और घटपर्णी जलोद्भिद है। तो इसका आंसर है डी। डी ही मैचिंग में नहीं है। अमरबेल एक तना परजीवी है, चंदन पर जड़ परजी-, परजीवी पाया जाता है और आर्किड जो है अधिपादप है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या कह रहा है। घटपर्णी नेपेंथिस कुल का कीट भक्षी पौधा है, यह कीटों को खाता है। ये पौधे मुख्यतः शाक या हर्ब होते हैं और दलदली या अधिक नम स्थानों पर उगते हैं। जलोद्भिद से आशय अंशतः अथवा पूर्णतः जल निमग्न पौधे से होता है। जलोद्भिद का आशय ये होता है कि वो स्थल और जल दोनों से उसका मैचिंग होता रहता है, मतलब एक संक्रमण जोन में वो पैदा होता है। इस प्रकार के पादप जलीय पर्यावरण में रहने एवं विकसित होने के लिए अनुकूलित होते हैं। चंदन आंशिक मूल परजीवी होता है। क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। नेपेंथिस या खासियाना घटपर्णी नामक दुर्लभ एवं आपातीय पौधा पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है इसके बारे में बोल रहा है। हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, मेघालय, उत्तर प्रदेश। इसका आंसर है सी, मेघालय। नेपेंथिस खासियाना घटपर्णी भारत के मेघालय राज्य गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ी क्षेत्र में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं। पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? जड़, फल, पुष्प, तना। तो इसका आंसर है डी। हल्दी किससे प्राप्त होती है? तना से प्राप्त होती है।
आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। पौधे के तने के भाग से हल्दी को प्राप्त किया जाता है। हल्दी टर्मरिक के पौधे का खाने लायक हिस्सा जो होता है प्रकंद होता है। पौधे का तने का जो भाग होता है वहाँ से हल्दी प्राप्त की जाती है, लेकिन जो खाने वाला हिस्सा होता है उसको हम क्या कहते हैं? प्रकंद, जो कि एक अंतःभौमिक रूपांतरित तने का एक प्रकार है। हल्दी का पौधा एक प्रकंदीय बहुवर्षीय शाकीय पौधा है जिसका वानस्पतिक नाम कुरकुमा लौंगा है। यह कुल जिंजीबरेसी के अंतर्गत है। इसका कौन सा कुल होता है? जिंजीबरेसी। इसकी उत्पत्ति स्थल जो होती है उष्णकटिबंधीय दक्षिण एशिया है, जिसका उपयोग औषधि, मसाले, रंग कारक के रूप में किया जाता है। जैसे औषधि के रूप में भी हल्दी का प्रयोग होता है, मसाले के रूप में भी होता है और रंग देने के रूप में, जैसे पीला रंग देने के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखते हैं। हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा होता है? जड़, फल, प्रकंद, कंद। अभी हमने पढ़ा है कि इसका खाने लायक हिस्सा कौन सा है? प्रकंद। जबकि ये पौधे का कौन सा भाग होता है? तो ये तना होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन को देखते हैं। फूलों का वह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वह कौन सा है? ड्रूप, हेस्पेरिडियम, नट, एक बीजी बेरी। इसका आंसर है ए, ड्रूप। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। लीची एक उष्णकटिबंधीय फल है। यह सोपबेरी परिवार का सदस्य है। यह एक प्रकार का ड्रूप है। ड्रूप ऐसे फल को कहते हैं जिसके बाहरी छिलके और गूदे के अंदर एक सख्त गुठली होती है। लीची कहाँ का फेमस है? आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। निम्न अधो भूमि उत्पादित सब्जियों में कौन सी एक रूपांतरित जड़ है? अब जड़ के बारे में पूछ रहा है। आलू, शकरकंद, बंडा, जिमीकंद। इसका आंसर है बी, शकरकंद जो होता है वो जड़ से प्राप्त होता है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। शकरकंद क्वालुलेसी कुल का एक वर्ष एक वर्षीय पौधा है, पर यह अनुकूल परिस्थितियों में बहुवर्षीय या बहुवर्षीय सा व्यवहार करता है। यह एक सपुष्पक पौधा है। इसकी रूपांतरित जड़ की उत्पत्ति तने के पार्श्व संधियों पर्व संधियों से होती है, जो जमीन के अंदर प्रवेश कर फूल जाती है। कुल मिला के बस इतना जान लिया शकरकंद क्या है? जड़ है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखते हैं। निम्नलिखित पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है? गन्ना, अदरक, आलू, शकरकंद। तो अभी हमने पढ़ा कि शकरकंद क्या है? जड़ है। अदरक, आलू, गन्ना ये सब क्या है? तने हैं। गन्ना, आलू, अदरक तने का रूपांतरण है, अर्थात इनका संग्रह अंग जो होता है तना होता है, जबकि शकरकंद का संग्रह अंग क्या है? जड़ है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं। निम्न में से कौन सा तना है? शलजम, अदरक, गाजर, शकरकंद। तो अभी हमने पढ़ा था कि अदरक जो होता है वो तने से प्राप्त होता है। अदरक तने का रूपांतरण अर्थात इसका संग्रह अंग जो होता है तना होता है, जबकि शलजम, गाजर, शकरकंद ये सब जड़ों से प्राप्त होती है। आप ध्यान से जरा इसको पढ़ लीजिएगा क्योंकि इससे बहुत एक ना एक क्वेश्चन तो हर एक एग्जाम में रहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सिक्सटी थ्री देखते हैं। अदरक तना है, जड़ नहीं, क्योंकि यह खाद्य सामग्री को संग्रहित करता है। इसमें नोड इंटरनोड होते हैं। यह मिट्टी में क्षैतिज रूप से बढ़ता है। इसमें क्लोरोफिल की कमी हो कमी है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही है या एक से अधिक है? तो इसका आंसर है बी, अदरक जो है तना है, जड़ नहीं है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। नोड एवं इंटरनोड का उपस्थित होना तने का विशेष लक्षण है। मतलब जिसमें नोड उपस्थित हो और इंटरनोड उपस्थित हो वो तने का एक विशेष लक्षण होता है। अदरक में ये संरचनाएं पाई जाती हैं, अतः यह कहा जा सकता है कि अदरक तना है, जड़ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। प्रकंद, प्रकंद का हम मिलान किससे करें? आइए पहले हम आपको इसका आंसर बता दें। इसका आंसर होता है सी। इसका आंसर है सी। ए का थ्री प्रकंद जो है हमें अदरक से मिलता है, और बी का फोर स्तंभ कंद जो है हमें आलू से मिलता है, शल्क कंद जो है लहसुन से मिलता है, और घन कंद जो है जिमी कंद या सूरन से मिलता है। ठीक है, आइए इसका अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित स्तंभ है? गाजर, शकरकंद, नारियल, आलू। तो इसका आंसर है डी, आलू। आलू पटैटो एक अंतःभौमिक रूपांतरित स्तंभ कंद है, जिनमें भोजन का संचयन यानी स्टोरेज होता है और इसका प्रयोग भोज्य पदार्थों के रूप में किया जाता है। इसमें अनेक कलिकाएं बड्स पाई जाती हैं जो वृद्धि कर नए पौधे का रूप ले लेती हैं। सिक्सटी सिक्स को देखते हैं क्या कह रहा है। आलू है, आलू क्या है? मूल, फल, कंद, शल्क कंद। इसका आंसर है सी, आलू जो है एक कंद है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। आलू एक भूमिगत रूपांतरित तना है। आलू पहली बात तो तना है और इसका खाने वाला जो वो होता है उसे हम कंद कहते हैं, जिसे कंद कहते हैं। ये लगभग गोलाकार होते हैं तथा भूमिगत शाखाओं के अंतिम सिरों के फूलने से इनका विकास होता है। कंदों के पार्श्व भागों तथा शिखर पर कलिकाएं पाई जाती हैं। आलू की आंखें पर्वसंधियों को प्रदर्शित करती हैं, जिनसे नए पौधे का विकास होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कवकों और उच्चतर पादपों की जड़ों के बीच उपयोगी प्रकार्य साहचर्य है? जैव उर्वरक, प्रवाल मूल, लाइकेन, कवक मूल। तो इसका आंसर है डी। कौन सा कवकों और पादपों, उच्चतर पादपों की जड़ों के बीच पाया जाता है? तो वो क्या पाया जाता है? कवक मूल पाया जाता है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। कवक मूल यानी माइकोराइजा कवकों तथा उच्चतर पादपों की जड़ों के मध्य उपयोगी प्रकार्यक साहचर्य है, जिससे वे एक दूसरे से लाभान्वित होते रहते हैं। इसमें कवक मृदा से, कवक क्या करता है? मृदा से खनिज लवण जल को सोखकर उच्च स्तरीय पादपों को देता है, जबकि उच्च स्तरीय पौधा बदले में भोज्य पदार्थ तैयार कर कवक को उपलब्ध कराता है। कवक जो होता है इसे मृदा से पानी क्या करता है? पानी, लवण, जल ये सब देता है और जब पादप क्या करते हैं? कवक को भोज्य पदार्थ उपलब्ध कराते हैं। मतलब एक दूसरे के साथ इनका साहचर्य बना रहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं। माइकोराइजा एक सहजीवी संबंध है शैवाल और पौधों के मध्य, शैवाल और कवकों के मध्य, कवक और पौधों के मध्य, नील हरित शैवाल और कवक के मध्य। इसका आंसर है सी, कवक और पौधों के मध्य माइकोराइजा एक सहजीवी संबंध बनाता है। क्यों बनाता है? क्योंकि कवक क्या करता है? मिट्टी से जल और खनिज को उपलब्ध कराता है, लवण को, और पौधे क्या करते हैं? इनको भोज्य पदार्थ उपलब्ध कराते हैं। तो मतलब एक दूसरे पे इनकी जीवन टिका हुआ है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखते हैं। फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण यानी नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु कौन से हैं, ये पूछ रहा है। मृतोपजीवी, पराश्रयी, सहजीवी, प्रोटोपघटनी। तो इसके आंसर है सी। फलीदार प्राप्त फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित जो गांठों में पाए जाने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु होते हैं वो क्या करते हैं, सहजीवी संबंध स्थापित करते हैं। क्वेश्चन इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं पहले। फलीदार पादपों की जड़ों में मौजूद गांठों में पाए जाने वाले विशेष जीवाणु राइजोबियम, जिसे हम कहते हैं, कौन सा जीवाणु होता है, राइजोबियम, जो सहजीवता या सिम्बायोसिस का जीवन यापन करते हैं। यहाँ एक ओर ये जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकीकरण या स्थिरीकरण द्वारा नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलकर पौधों को उपलब्ध कराते हैं, वहीं दूसरी ओर यह फलीदार पौधा जो है इन्हें आवास तथा भोजन उपलब्ध कराता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखते हैं। मटर पौधा है, मटर किसका पौधा है? शाक, पुष्प, झाड़ी, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए, मटर जो है साग का पौधा है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं इसका। मटर का पौधा पी प्लांट एक द्विबीजी पत्री शाकी या डाई शाकी तथा एक वर्षीय पौधा होता है। इस पौधे का तना कमजोर होता है, अतः इसमें सहारे के लिए प्रतान पाए जाते हैं। यह लेग्यूमिनेसी कुल का पौधे के अंतर्गत आता है। मटर का पौधा किसके कुल के अंतर्गत है? लेग्यूमिनेसी कुल के अंतर्गत आता है। यह द्विबीजी पत्री मटर के बारे में आप बस दो तीन विशेषता याद कर लीजिए कि यह लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे का है और द्विबीजी पत्री पौधा है, बस बहुत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लौंग क्या है? लौंग है तना की गांठें, जड़ की गांठें, बंद कलियां, बीज। इसका आंसर है सी, लौंग एक कली है। लौंग बंद कलियां या पुष्प कलियां कलिका हैं जिनका उपयोग मसालों, औषधियों, भोज्य पदार्थों इत्यादि में किया जाता है। लौंग के पौधे का वानस्पतिक नाम साइजीजियम एरोमेटिकम है, जो कि कुल मेट्रेसी, इनका कुल क्या है, वंश क्या है, मेट्रेसी कुल के अंतर्गत ये आते हैं। इनका जन्म स्थल इंडोनेशिया को माना गया है। इसका उपयोग समस्त विश्व में किया जाता है। यह एक सदाबहार वृक्ष है। इसकी ऊंचाई दस से दस से बीस मीटर की होती है। इसकी पत्तियां बड़ी एवं अंडाकार होती हैं।
विश्व में इंडोनेशिया में लौंग का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? इंडोनेशिया है। जबकि भारत में तमिलनाडु लौंग का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। उसके बाद कर्नाटक और केरला का आता है स्थान। सबसे पहले कौन भारत में आता है? तमिलनाडु, उसके बाद कर्नाटक, फिर केरला। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू को देखते हैं। निम्नलिखित मसालों में से कौन सी एक पुष्पकलिका होती है? जीरा, लौंग, काली मिर्च, हल्दी। इसका आंसर है बी। अभी हमने पढ़ा कि लौंग क्या होता है? पुष्पकलिका होती है या कली होती है। कली से ही हमें लौंग की प्राप्ति होती है। लौंग कौन सी होती है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, वो भी यही कह रहा कि क्या होता है? तने की गांठें, जड़ की गांठें, पत्तियां, सूखे फल। इसका आंसर है डी, सूखे फल। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देखते हैं। लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होता है? शुष्क पत्तियों, शुष्क तने, शुष्क बीज, शुष्क पुष्प कली। तो इसका आंसर है डी, शुष्क पुष्प कली से हमें क्या प्राप्त होता है? लौंग प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव को देखते हैं। लौंग निम्नलिखित में से किसका निरूपण है? अंतस्थ कली, सहायक कली, फूल कली, वनस्पति कली। तो इसका आंसर है सी, फूल कली। एक ही क्वेश्चन को बहुत तरीके से पूछा जा सकता है फ्रेंड, जितना आप सॉल्व करेंगे उतने अच्छे से आप आंसर को दे सकते हैं। लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? लौंग एक मसाला है, पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो इसका मतलब बस यही पूछ रहा है कि लौंग किससे प्राप्त होता है? फल, तना, जड़, फूल की कली। तो इसका आंसर है डी, फूल की कली से हमें क्या प्राप्त होता है? लौंग। Thank you for watching friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।